हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेक्ट टेक्ट अकैडमी में मैं सुषट कांत्रा है आज का वीडियो है वो भी बिहार सुषट बढ़ती 2019 से ही समधित है आप काफी दिनों से देख रहे हूएं कि जो बिहार सरकार है और इसका सिच्षा विवाग है उसकी बाते बार बार कौंसलिंग को लेकर परवर्चित होती है यानि कि बदलते रहते हैं अपने बात बीचार बदलते रहते हैं यह सरकार कहले हैं सिच्छा वीबाग मतलत दोनों मैं से कोई भी कायम ने रहा रहा है चाया कोई रजनितिक कारण हो या प्रसाशनिक कारण हो अभी आपको पहले एक वीडियो मैं ने बना के दिया था जिसमें जो है एक दियुसी काउंसलिंग के बारे में चर्चा की गई थी और आप लोग देखी रहे हैं कि उससे पहले हो रहा था कि जिला अस्तर पे जो कैम्प लगता था उसी के अनुसार लगे गा जैसे पुराना सिस्टम था और उसके बाद फिर सिछा विवाकी तरफ से मीडिया में बयान जारी किया गया कि इस वर जो बहाली होगी वो जो है ब्लॉक अस्तर पे कैम्प लगा करके होगी तो उसके उपर भी मैंने वीडियो बनाया था जिला अस्तर पे कैम्प कैसे लगता है इसके उपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ व्लॉक अस्तर पे जो है जब कैम पर लगना था उसके उपर मैंने एक वीडियो जो है पना के डाला था समीशा की थी कि उससे क्या फायदा होगा क्या अनुकसान होगा काफी लोगों ने उसको पसंद किया और आज जब बाट होने लगी है की एक दिवसी कॉंसलिंग होगी तो एक दिवसी कॉंसलिंग की जो प्रकार से काम करता है और क्या इसमें सभी अभियरतियों का नियोजन सुनिष्चित हो सकता है कि नहीं हो सकता है या फिर लोग मेरे टाले लोग बाहर हो जाएंगे या फिर हाई मेरे टाले भी वंचीत रह सकते हैं ऐसा क्या-क्या मतलब संभावनाय है और इसका जो एक फैदा है या नुकसान है वो भी आपको जो है द्यानने के लिए समें मिल जाएगा लाश्क में आप आरी बातों से जो हम आपको बताएंगे और इसमें हमें एक बहुत ही मतमूर आपको बात बताने वाले हैं कि आप अपनी सीट कैसे कंफर्म करें एक युशी कौंसलिंग में अगर आप पाण नहीं है तो निश्ची दूरूर्प से नौकरी कैसे आप पासकते हैं युशी सब्सकराइब कर द offended करें कि तो आए श्रू करते हैं तो आज का वीडियो और जानते एक 1 लिए O प्रक्रिया होती हूँ कैसे सुरू होती है देखे एक दूसी कॉंसलिंग की जो प्रक्रिया है अगर आप जो है question की जो निमा ओली जो बनाइगे थी 2011 में तो एक दूसी कॉंसलिंग का मतलब उसमे यह होता था कि जो है मैरिट की आुbab्यर्थियों को बुलाया जाता था, कहाने को मतलब है कि एक merit जो है तैय कर ली जाती थी कि इतने से इतने merit तक के बच्चों को बुलाया जाएगा और सिर्फ उन्हीं लोगे की counselling होगी और उन्हीं की नौकरी जो है निशीत हो जाती थी और यहाँ पर सरकार ने इस बात का भी जिक्र किया था निश्पेपर में कि जो counselling प्रक्रिया होती है जिसमें अभियरती भाग लेते हैं और वही अभियरती कई जगे आविदन किये रहते हैं इसलिए वो कहारे थे कि हम लोग एक दिसी counselling कराएंगे ताकि वो अभियरती एक ही जगे का चुनाओ करेगा और एक ही जगे counselling में जाएगा और दूसरी जगे जो सीटे बचेंगी वहाँ पर दूसरे अभियरती पहुंचेंगे ऐसा उनका तर्क था लेकिन चुकि एक दिसी counselling का जो original format होता है वो format जो है कि आप एक merit मिश्चित करके अगर आप एक दिसी counselling बलाते हैं वो तो बहुत अच्छी मानी जाती है लेकिन अगर आप camp mode में एक दिसी counselling लगाना चाहते हैं तो ये पूरी तरीके से बिल्कुल बेकार है बिल्कुल नकारात में बाउत्पन करेगा अब्यारतियों के अंदर क्योंकि इसमें जो है क्या होता है कि जैसा सरकार ये मान के चले कि मतलब एक अब्यारती एक seat पर जाएगा ये तो बिल्कुल confirm है कि एक अब्यारती एक seat पर ही जाएगा लेकिन ये confirm नहीं है कि वहाँ पर जो है high merit वालों का होगा कि low merit वालों का होगा ये कोई confirmation नहीं रहती है यानि कि ज्यादा तर जिनकी seat फिक्स होंगी वह ही जाएगे ठीक है देखिए पहले तेक चीज़ समझ लिए कि सरकार का जो एक दूसी counselling करने जो formula है वो ये मानके चल लें कि हम एक ही दिन में सारी seat भर लेंगे लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि जहां पर लखिए हर जगे क्या है हर जगे जो है एक एक दो दो seat है नहीं चार seat है नहीं पांच seat है यही है न और शिशा विवान क्या कह रहा है कि हम जो आयोजन करेंगे वो camp mode ब्लॉक अस्तर पर लगाएंगे तो अगर आप ब्लॉक अस्तर पर एक दोसी counselling का आयोजन करते हैं ठीक है जहां एक एक दो दो seat हैं category wise या यूर में अलगल category में जितनी भी इतनो seat हैं तो वहां पर आप सोचें कि कौन अभियर्थी वहां पहुँचेगा क्योंकि low merit वाले अभियर्थी तो ये मान के बैड़ जाते हैं कि मन लेकी हम तो भी क्रमांग में बहुत नीचे हैं 500 क्रमांग, 1000 क्रमांग हम कहते हैं 100 क्रमांग तक भी होंगे इसा होने वाला नहीं है एक-डिशी काउंसलिंग में सिर्फ high merit वाले बंदे ही जाएंगे और बिल्कुल ये कंफर्म है कि जो है उन्हीं लोगों का होगा, low merit वालों का यहां पे होगा नहीं एक का दुख का कोई बाइ चांस जो है अगर कोई व्यर्थी चला गया केसी कैंप में और वहां पर जो है कोई अव्यर्थी high merit वालों नहीं आए तो low merit वालों का हो जाएगा नहीं तो एक-डिशी काउंसलिंग में जो ज्यादा तर समभावना प्रवल बनती है वह जो है high merit वालों की बनती है और उनी की नौकरी पकी हो पाती है और इसके बाद फिर सरकार को एक बार फिर से दुबारा टेम्प लगाना पड़ेगा क्योंकि first round counseling जो एक-डिशी होगी तो उसमें सबका challenge वोने स्चित नहीं हो पाएगा यह बिल्कुल confirm है यह बात बिल्कुल मैं challenge करके कहता हम open challenge है एक-डिशी counseling में आप बिल्कुल कभी भी सीटे मतलब चाहें कि एक दिर में सारी सीटे भर ले तो ऐसा होई नहीं सकता है आपको second phase third phase लाना आई पड़ेगा ठीक है क्योंकि आप देखी रहे है 2011 से चली रहा है ठीक है आज यह जो है चटा चरन चल रहा है क्योंकि सुरवाती जो counseling होई थी वह एक-डिशी counseling ही हो रही थी उसके बावजूद भी सीटे एक दिन में नहीं बरी थी जो कि ऐसा सम्भू नहीं है सरकार सोचती कुछ होता कुछ है प्रैक्टिकल रूप में ऐसा सम्भू नहीं है कि एक दिन में सारी सीटे बर जाए तो आए आप बात कर लेते हैं कि एक-डिशी counseling में अपनी जो आप नौकरी की सीट है जरा पर आप जाएंगे वह सुनीचित कैसे करें यहां पर यह जो वीडियो specially मतलब आपके लिए है जो हाय मेरिट वाले हैं ठीक है तो आपनों को यह देखना है ठीक है हाय मेरिट का मतलब यह मान के चलिये कि आप जो है अगर 88 से मान लेते हैं तो 88 से लेकर के आप और नीचे अगर डाउन आते हैं 70 तक भी हम मान लेते हैं 70 तक 88-70% तक वा लोगों इसमे सामिल कर लेते हैं उसके बाद कि लोगों को मैं काउंसलिंग नहीं करना चाओँ क्योंकि कोई फैदा नहीं है तो 88-70% तक कि जो लोग है वो एक दूसी काउंसलिंग में जहाँ चाहते हैं और नौकरी पाना चाहते हैं तो बिल्कुल यह confirm आप ज्यान लिए कि आप उसी सीट पर जाईएगा जहां पर आपकी जो है confirm सीट हो ठीक है यानि कि आपको confirm सीट यहां पर दिखाई दे रही हो आप मल या कहीं पर 10 सीट है और उसमें आप 8 नमबर पहें नमबर पह तो वहीं पर जाईएगा और कहीं जाने का प्रयास नहीं करेगा आपको अपनी confirm सीट पर जाना है चाहे वह आपका बाहरी जिला हो चाहे आपका अपना ग्रही जला हो ठीक है तो यह कोई मतलब नहीं बिल्कुल अगर आपको नौकरी करनी है तो बिल्कुल यह confirm मानके में आपको उसी सीट पर जाना है जहां पर आपकी confirm सीट आपको नौकरी मिल रही है ठीक है और इधर दवर की कोसिस करिएगा तो फिर कोई फायदा नहीं होगा पिर आपकी नौकरी चुड़ी आएगी और आपको फिर second phase third phase का इंतिजार करना पड़ेगा जैसे हम लोग करते आ रहे हैं तो आज के वीडियो में इतना ही कहना था कि एक दिसी कॉंसलिंग में भाग लिने का तरीका वही है कि आपकी जो confirm सीट बन रही वहीं पर जाए कहीं पी आपको यह वेटिंग बनती तो वहां पर ना जाए तो उमीद है कि आपकी वीडियो पसंद आया होगा